तो भैया आप सभी को पहले दिल से राम राम। मैं mukesh chandra gond नोएडा भारत से, और आज हम बात कर लेते हैं गाड़ी के अंदर जो भी warning light आती है उसके क्या मतलब है उन warning light का और किस वजह से warning light आती है। जहाँ तक कोशिश करूँगा मैं ये सारी चीज़ समझाने के लिए। गाड़ी इंजन को इग्निशन ऑन करते हैं तो dashboard में सारी लाइट आनी चाहिए। यदि कोई लाइट नहीं आ रही है तो वो प्रॉब्लम है। सारी लाइटें आनी चाहिए। सारी लाइटें आ गई, गाड़ी हमने स्टार्ट कर दी, अब सारी लाइटें चली जानी चाहिए। यदि कोई भी लाइट warning light स्टार्ट करने के बाद से भी आ रही है और कंटिन्यू आ रही है तो उस चीज़ पे हम बात करने वाले हैं कि किस चीज़ की warning light है और क्यों आ रही है, क्या कारण है इसका। अब लाइटों के बारे में जानने से पहले सबसे पहले ये जान लेते हैं इनका कलर क्या कहता है। सबसे पहले ये तीन कलर में होते हैं। पहला रेड, जो बहुत ज़्यादा हाई रिस्की होता है। रेड कलर की कोई भी warning light आपके गाड़ी में आ जाती है तो आप ज़्यादा कोशिश करें कि गाड़ी को वहीं रोक दें, साइड में लगा दें, अपने मैकेनिक, टेक्नीशियन या फिर सर्विस सेंटर से फ़ोन करके हम पूछ लें कि ये लाइट आ रही है, हम क्या करें। और वो आपको गाइडलाइन देंगे कि आपको क्या करना है, उस लाइट का चलाना है कि रोक देना है। सेकेंड जो कलर की लाइट आती है वो होती है येलो या फिर ऑरेंज। उसका मतलब ये होता है कि हाई रिस्क की तो नहीं है वो, उस पर चला के आप जा सकते हैं, लेकिन जल्दी से जल्दी करवाना होता है। या फिर ये होता है कि कोई भी सेंसर या कोई प्रॉब्लम या डिसेबल हो गया कोई भी चीज़ तो दिक्कत है। और तीसरी जो लाइट होती है वो ग्रीन कलर की होती है, ब्लू की भी हो सकती है। तो इनका मतलब होता है कि कोई भी चीज़ एक्टिवेट हो गई है, कोई भी सिस्टम हो या कोई भी चीज़ एक्टिवेट हो गई है। अब बा-, बारीकी से हम समझ लेते हैं। कोई भी लाइट, कई लाइटें ब्लिंक करती है, कई लाइटें नहीं करती हैं, तीन सारी चीज़ों को समझ लेते हैं अच्छी तरीके से। फर्स्ट warning light है जो स्पैनर warning light, जिसको बोलते हैं सर्विस रिक्वायर्ड लाइट। और ये इस जब ये warning light आए तो हमें क्या चेक करना होता है कि सर्विस ड्यू तो नहीं है, एक्सीलेटर पैडल वर्किंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ईसीयू में तो प्रॉब्लम नहीं है, फ्यूल की सप्लाई, एयर की सप्लाई, ये सारी चीज़ें वायरिंग में दिक्कत हो जाती है तो ये लाइट आने के चांस होते हैं। इसके अलावा और भी कुछ होते हैं। और मैं सारी जितनी भी ये वीडियो में लाइट के बारे में बता रहा हूँ, जो कारण मैं बता रहा हूँ उससे और भी कारण ज़्यादा हो सकते हैं। ये नहीं है कि मैं जितना बता रहा हूँ इतना ही, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो पहला स्पैनर की लाइट। नेक्स्ट जो है वो है चेक इंजन लाइट, जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, इंजन चेक लाइट, जिसको हम बोलते हैं इमिशन कंट्रोल लैंप भी बोलते हैं। और ये लाइट उस कंडीशन में आती है कि हमारा जो इमिशन सिस्टम है सही वर्क नहीं करेगा तो ये लाइट आ जाएगी। अभी सोचो क्यों जलेगी कि इंजन के अंदर जो भी सारे सेंसर लगे हुए हैं जो ईसीयू से कनेक्ट हैं, ईसीयू को एक भी सेंसर का इनपुट नहीं मिलेगा तो वो ये लाइट warning light जला देगा, चेक इंजन लाइट। ठीक है, इसमें भी तीन चार कलर का है, तीन चार तरह का है, इसमें से जो भी आपका, आपके गाड़ी में जो भी आ रहा हो ये चेक इंजन लाइट है, लेकिन रेड कलर का ज़्यादा ही हाई रिस्की होता है और येलो कलर का थोड़ा कम रिस्की होता है। इस केस में क्या होता है, MAP sensor, O two sensor, TP sensor, ISC valve, throttle body, माने ईसीयू से मिलने वाले जो भी इनपुट सेंसर है वो सिग्नल सही नहीं देंगे तो ये लाइटें जला देगी। Next, engine temperature warning light, और इस लाइट में भी तीन लाइटें हैं। एक तो होता है आपका ग्रीन या फिर ब्लू, दूसरा होता है ऑरेंज या फिर येलो, और तीसरा होता है रेड। ग्रीन आ रहा है इसका मतलब सिस्टम सब ओके है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया है सब सिस्टम। येलो या फिर ऑरेंज कलर के आ रहा है तो इसमें क्या होता है, कूलेंट चेक करना होता है, कूलेंट कम होने की वजह से कई केसेज में आ जाते हैं। जो रेड कलर आता है वो ज़्यादा खतरनाक है, <laughs> वो तो गाड़ी रोक देना ही ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो उस केस में क्या होता है, रेडिएटर फैन, रेडिएटर, कूलेंट और वाटर पंप, ये सारी चीज़ें चेक करना होता है, जिसकी वजह से ये सारा सिस्टम गड़बड़ करता है और ये warning light आती है। नेक्स्ट, व्हीकल चार्जिंग सिस्टम, जो बैटरी चार्जिंग अल्टरनेट अल्टरनेटर वाला जो है, ये warning light आती है। तो ये warning light चूँकि बैटरी को चार्ज कर रहा होता है और चार्जिंग सिस्टम यदि ब्रेक हो जाए तो ये लाइटें जल जाती हैं। लेकिन इसके अलावा और भी कई चीज़ें होती हैं, जैसा कि मान लो कि बेल्ट टूट जाए, अल्टरनेटर काम ना करे, वायरिंग में इशू आ जाए, बैटरी का टर्मिनल ख़राब हो तो ये लाइटें जल जाती हैं। Next, engine oil pressure warning light, ये भी काफ़ी, ये बहुत ख़तरनाक warning light होती है और ये भी दो कलर में आती हैं लाइटें, वैसे एक रेड में और एक येलो में। तो जो येलो की आ रही है उस लाइट में क्या करना होता है, हमें इंजन ऑयल चेक करना होता है। लेकिन यदि रेड आ रही है तो उस केस में क्या होगा, हमें तो ये चेक करना होगा। सबसे पहले ये लाइट कभी भी आए या बिलिंग करे, आप इंजन ऑयल प्रेशर स्विच को चेक करो, जो प्रेशर ऑयल स्विच है ना उसको चेक करो सबसे पहले, कुछ भी करने से पहले। उसके बाद से ऑयल, ऑयल पंप चेक करना होता है, स्टैनर चोक हो जाए तो ये लाइटें ब्लिंक करने लगती हैं। सर्विस ड्यू रिमाइंडर लाइट भी ऐसे में ही आती है, तो ये भी खतरनाक ही है। Next, brake system warning light है, और ये यदि आ रहा है तो आपको सबसे पहले हैंड ब्रेक रिलीज करना होता है। कई केसेज में हैंड ब्रेक उठा हुआ हो तो लाइट आ जाएगी, ब्रेक ऑयल कम हो तो ये लाइट आ जाएगी। जो हैंड ब्रेक का स्विच है उसकी जो वायरिंग है वहाँ से तो चूहे ने तार वार कट कर दिया तो आ जाएगी, जो ऑयल लेवल है, ब्रेक ऑयल लेवल है, उसकी भी वायरिंग कट कर जाए तो ये वायरिंग लाइट आएगी।
Next anti lock brake system ABS की लाइट, और ये भी बहुत केसेस बहुत बार पॉपुलर लाइटें हैं, ये आती रहती हैं। तो ये जब भी warning light आए सबसे पहले चारों व्हील का सेंसर टेस्ट किया जाए कि चारों व्हील का सेंसर ठीक है कि नहीं है। कोई सेंसर ख़राब हो तो आएगी, वायरिंग में इशू हो तो आएगी, एबीएस मॉड्यूल में दिक्कत हो तो ये वायरिंग लाइट आएगी। और इसमें भी दो कलर की आएगी, एक रेड और एक ऑरेंज। रेड आए तो मतलब समझ जाना कि लोक वोक ज़्यादा ही खराब हो चुका है एंटी ब्रेक सिस्टम, मतलब सिस्टम ही काम ना कर रहा है। और ऑरेंज कलर का है तो काम तो कर रहा है लेकिन वो परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है जो परफॉर्मेंस देना चाहिए। नेक्स्ट है ग्लो प्लग warning light, और ये चूँकि हीटर का, हीटर की लाइटें हैं, कई बार हीटर काम नहीं करता या फिर ग्लो प्लग ख़राब हो जाता है तो लाइट आती है, वार्निंग वो टाइमर ख़राब हो जाए तो warning light आएगी। लेकिन बी डब्ल्यू स्कोडा इन सब गाड़ियों में क्या होता है, ये इंजन मैनेजमेंट की भी लैंप एक तरह से बोला जाता है, और ये उस, उसके, वो उसके हिसाब से भी ये लाइटें आती है। कई बार वो पिकअप में इशू आ जाता है तो ये लाइटें आ जाएगी, या फिर प्री हीट warning light भी इसको बोला जाता है एक तरह से। तो जैसे टर्बो का एक्चुएटर काम ना करा तो लाइट आ जाएगी, एयर मास सेंसर में प्रॉब्लम हो गया तो ये लाइट आ जाएगी। तो ये ग्लो प्लग warning light भी एक तरह से मेन है, और लेटेस्ट गाड़ियों में तो engine management system warning light की तरफ से बोला जा रहा है इसको। और ये लाइट ब्लिंक कर रहा है तो फिर <laughs> इंजन मैनेजमेंट सिस्टम फॉल्टी हो सकता है। नेक्स्ट इमोबिलाइजर warning light, और ये आती है तो गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होती है, तो इसको तो स्कैनर से की कोडिंग कराना पड़ता है कई बार, कई केसेज में ऐसा होता है। या फिर ट्रांसपोंडर जो की है उसमें प्रॉब्लम हो तो आ जाएगी, या फिर क्वाइल ट्रांसपोंडर क्वाइल जो है उसमें प्रॉब्लम हो तो आ जाएगी, वायरिंग में इशू हो तो आ जाएगी, ईसीयू में प्रॉब्लम हो तो आ जाएगी ये इमोबिलाइजर warning light. और कई तरह की होती है, जो आप मतलब कलर यहाँ सारे दिखा रहा हूँ मैं, और भी कलर हो सकते हैं। तो जो आपकी गाड़ी में warning light आती है इमोबिलाइजर से रिलेटेड ही मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। और भी जितने भी warning light आपको दिखाई जा रही है वो कार से रिलेटेड ही है और उसी से रिलेटेड है जो दिखाई जा रही है। Next power steering warning light, जिसको ईपीएस लाइट भी बोलते हैं। और इस केस में क्या होता है, टॉर्क सेंसर जो होता है, स्टीयरिंग व्हील टॉर्क सेंसर, वो चेक करना होता है, ईपीएस मॉड्यूल चेक करना होता है, और स्टीयरिंग फ्लूइड चेक करना होता है कई केसेज में। और स्टीयरिंग जो मोटर होती है उन केसेज में प्रॉब्लम हो जाए तो ये warning light आती है स्टीयरिंग पावर स्टीयरिंग की। Next fuel filter warning light, और ये जो लाइट आती है ना इसमें ज़्यादा केसेज में फिल्टर चेक करना होता है, फिल्टर चोक तो नहीं है या फिल्टर के अंदर पानी तो नहीं है। और लेकिन इसी से रिलेटेड एक और है water in fuel warning light, इसी से रिलेटेड ही है। लेकिन उस केस में क्या करना होता है, फ्यूल गेज चेक करना होता है, फ्यूल की कंडीशन चेक करनी होती है हमें। है तो दोनों ही ये भाई बहन ही है ये दोनों लाइटें, लेकिन इनका अलग अलग फंडा भी है। <laughs> कौन सी लाइट आती है तो क्या चेक करना है वही चीज़ मैं बता रहा हूँ।
तो इस नीचे वाले जो है water in fuel warning light में जो है ना अपना फ्यूल का कंडीशन चेक करना होता है, फ्यूल का गेज चेक करना होता है कि गेज कैसा है, गेज ख़राब तो ना है, तो उस कंडीशन में warning light आती है। नेक्स्ट टीपीएमएस की light, tyre pressure monitoring system warning light है। कई बार टायर में हवा कम हो जाता है तो वो ये लाइट आती है। चलो आपने हवा डलवा दिया या नाइट्रोजन डलवा दिया, उसके बावजूद ये लाइट आ रही है, तो जो टीपीएमएस का जो स्विच है, जो बटन है, बटन को स्विच नहीं होता है <laughs> वो बटन टच बटन होते हैं कई केसेज में, तो टच बटन को 27 सेकंड तक दबा के रखोगे तो रीसेट हो जाएगा। यदि टच बटन नहीं है तो व्हीकल, व्हीकल मैनेजमेंट सिस्टम जो सेटिंग है उसमें से आप जाके कर सकते हैं, उसमें होता है। Next automatic transmission warning light, ये फ्लश करने लगता है, समझ जाना उसी के बारे में बात कर रहा हूँ मैं। और इसमें दो तरह की लाइटें होती है, एक तो ऑटोमेटिक warning light होती है और एक होती है जो high temperature automatic warning light हो जाती है, ठीक है, auto high temperature automatic transmission warning light. तो ये जो warning light आया, पहले ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन warning light आया, तो हमें क्या करना होता है, फ्लूइड चेक करना होता है, ट्रांसमिशन सिस्टम चेक करना होता है। लेकिन ये टेम्परेचर warning light आ जाए तो फ्लूइड तो चेक करना ही होता है, साथ में कूलेंट और चेक करना होता है। ये फुल्ली ऑटोमेटिक की बात करो, ऑटोमेटिक जो ट्रांसमिशन ये warning light आती है तो उसके लिए तो उसमें कूलेंट भी चेक करना होता है कई केसेज में। और कोई भी warning light, जितनी भी मैं बात, बात कर रहा हूँ, कोई भी warning light आए सबसे पहले आप कार स्कैनिंग कीजिए, जो उसमें कोड आ रहा है डीटीसी कोड, उस कोड पे काम करना होता है। फर्स्ट में car scanning. Next adaptive cruise control warning light, तो ये तो जानते हैं ग्रीन कलर का आ रहा है तो एक्टिवेट है, येलो कलर का आ गया तो डीएक्टिवेट हो गया। तो इनमें तो था ही ये सब सिस्टम, लेकिन अभी अपडेट कर दिए हैं, इंडिया में भी गाड़ियाँ आने लगी हैं जो कि व्हीकल को भी मेंटेन करता है स्पीड के साथ ही। पहले तो स्पीड स्पीड मेंटेन करता था, लेकिन अभी क्रूज कंट्रोल के हिसाब से व्हीकल को भी मेंटेन कर रहा है। Next traction control warning light, वो सिस्टम होता है और इसमें भी ऑन ऑफ का सिस्टम होता है, लेकिन चूंकि ये हमेशा चलता रहता है, ऑलवेज एनी टाइम चलता रहता है, डिसेबल हो जाए तो warning light ये चीज़ें चेक करनी होती है, क्या व्हील का सेंसर चेक करना होता है, मॉड्यूल चेक करना होता है, इन केसेज में ये warning light आ जाती है। और ग्रीन कलर का आ रही तो समझ जाए कि एक्टिव है वो, तो कोई भी ग्रीन कलर की लाइट आ रही है उसका और घबराने वाली बात नहीं, वो एक्टिव है, ये आपको बताता है कि वो एक्टिवेट हो चुका है। Next electronic stability indicator warning light, ये भी ट्रैक्शन कंट्रोल warning light के बराबर जैसा ही होती है ये भी, और थोड़ा सा इसमें ये फ़र्क होता है कि ये जो warning light है ये डिसेबल्ड हो रही है या फिर ऑफ की warning light है, ऑफ warning light आ रही है, तो इसमें क्या होता है, steering angle warning light, steering angle sensor check करना होता है।
व्हीकल स्पीड सेंसर चेक करना होता है, व्हील सेंसर चेक करना होता है। इसमें योर सेंसर, जो गाड़ी के अंदर योर सेंसर लगाया हुआ है, जो हमें भी मॉनिटरिंग करता रहता है, तो अभी वो अपडेट आने वाले हैं या फिर कई गाड़ियों में आ चुके हैं, बाकी बाहरी देश में तो ज़्यादा हैं। योर सेंसर मॉनिटरिंग करता रहता है, वो सेंसर में डिफेक्ट हो जाए तो भी ये प्रॉब्लम आती है, या फिर मॉड्यूलेटर में प्रॉब्लम हो जाए तो भी ये स्टेबिलिटी वाली warning light आती रहती है। एयर बैग warning light, और इसमें भी दो कलर की warning light है या तीन तरह की होंगी warning light. जो येलो कलर की है इसका मतलब यह है कि एयर बैग आपका डिसेबल हो, हो चुका है, काम नहीं कर रहा है। रेड कलर की आ रही है उसमें दिक्कत है एयर बैग के अंदर, कई बार एयर बैग फूट जाता है तो रेड कलर की warning light आ जाती है ये एयर बैग की, या फिर उसका जो अपना कंट्रोल मॉड्यूल है एयर बैग की वो warning light आ जाती है। तो इस केस में क्या करना होता है, सबसे पहले कार स्कैन करवाओ, पूरी डिटेल में बता देगा कि पत्ता खराब है कि क्लोक खराब है कि एयर बैग खराब है। Next brake pad monitoring warning light, और इसमें क्या होता है, ब्रेक पैड का जो थिकनेस होता है वो कम हो जाए तो ये लाइट जलने लगती है, तो ब्रेक पैड आपको चेक कराने पड़ सकते हैं। इको की इको warning light, तो इको माइंडर warning light ये लैंप भी बोलते हैं इसको। तो ये ऑन और ऑफ तो समझ ही गए, <laughs> ग्रीन आ रहा था ऑन, येलो आ रहा था ऑफ, ये इको की warning light. Steering lock warning light, ये स्टीयरिंग लॉक warning light है, इसमें फ्यूज, रिले और स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल ए में प्रॉब्लम हो तो ये लाइट आ जाएगी warning light. Next T belt यानी टाइमिंग बेल्ट warning light होती है, यदि हंड्रेड से मैंने एक लाख से ऊपर हो गई है या फिर अस्सी हज़ार से ऊपर हो गई है तो ये warning light आती है। कंपनी का अलग अलग हिसाब किताब है, वैसे नब्बे और हंड्रेड मतलब सौ एक के बीच में ही रखते हैं इस warning light. तो बेल्ट चेंज करा के मैं इसको रीसेट करवा सकते हैं warning light को, ये टाइमिंग बेल्ट की warning light होती है। नेक्स्ट वार्सल फ्लूइड लो, इसमें जो वाइपर का पानी है वो कम हो जाए तो ये लाइटें आती है, तो पानी टॉप अप कर सकते हैं, सेट है मामला। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन warning light, और ये जो स्टेटस में शो करता है ना वही warning light है। और इस केस में क्या चेक करना होता है, engine oil, oil filter, air filter, coolant, gear oil, temperature, ये कोई भी दिक्कत होगी तो ये इंफॉर्मेशन warning light दिखा देगी। और कोई भी warning light है कार स्कैन जरूरी है, बिना कार स्कैन के एक्सपर्ट ही माथा पेची करें। Next ignition switch warning light, और इमोबिलाइजर नॉट फाउंड होता है तभी ये warning light आती है, यानी इमोबिलाइजर कंटेक्ट में नहीं आ रहा है इसके, तो ये warning light जल जाती है। Next key fob battery warning light, तो इसमें क्या होता है, जो रिमोट का सेल होता है ना ये डाउन हो जाए तो एक ये warning light डिस्प्ले में शो होती है। नेक्स्ट डिस्टेंस warning light, और ये जो रेडियो में शो होता है डिस्टेंस के लिए वही वाली लाइट है, ये warning light है ये, तो ये डिस्टेंस के लिए होती है। नेक्स्ट प्रेस ब्रेक पैडल, और ये ऑटोमेटिक गाड़ियों में होता है, जैसे गाड़ी स्टार्ट करने के लिए हमें प्रेस पैडल दबाना पड़ता है, तो ये है। यदि यही लाइट ऑरेंज या येलो कलर में आ गई तो क्लच प्रेस करना होता है उस केस में, और ऑटोमेटिक में ये ज़्यादा लाइटें आती हैं।
Air suspension warning light, car को लिफ्ट करना है या जैक से उठाना है तो सेटअप में जाके सस्पेंशन को लॉक करना होता है। नेक्स्ट, डर्टी एयर फिल्टर, और इस केस में क्या होता है, एयर फिल्टर चोक हो जाए तो ये लाइटें आती हैं, तो एयर फिल्टर को क्लीन करना होता है या फिर चेंज करना होता है। फॉल्टी प्रॉब्लम, तो ये भी एक तरह से देखा जाए इंजन मैनेजमेंट में कुछ कमियां हो जाती हैं जिसकी वजह से ये लाइट आती है। लेकिन इसके साथ बड़ा एरर माना जाता है फॉल्टी प्रॉब्लम को, यानी फॉल्टी प्रॉब्लम की जो warning light है, इस लाइट के साथ पी आर एन डी वाली जो लाइट, कोई भी पी की warning light जो ऑटोमेटिक वाली पी होती है, या फिर एन की warning light या फिर आर की warning light ब्लिंक करने लगे साथ में, तो मेगाटोनिक को हमें चेक करना होता है और हर केस में कार स्कैन जरूर करवाना होता है। लो फ्यूल, फ्यूल लो की warning light है ये, तो लो फ्यूल है, फ्यूल डलवाना पड़ता है। बोर्नट ओपन warning light, तो बोर्नट हो सकता है खुला हो तो ये warning light आ जाती है। Door open warning light, door warning light जो बोलते हैं, डोर कोई भी बंद नहीं रहेगा सही से तो ये warning light आएगी। इस warning light का आने का मतलब है या तो डोर का स्विच भी ख़राब हो सकता है या फिर डोर प्रॉपर बंद नहीं हो सकता है, तो ये सारी चीज़ें चेक करनी होती है। Next, boot lid warning light, कई बार डिक्की खुला रह जाए या फिर डिक्की का जो सेंसर होता है वो ख़राब हो जाए तो ये लाइट आती है। नेक्स्ट, बल्ब मॉनिटरिंग, और इस केस में क्या होता है कि बल्ब कोई भी ख़राब हो जाए तो ये warning light आ जाती है, bulb monitoring warning light. Push button indicator warning light, जो कीलेस चाबियाँ होती हैं उसमें पुश बटन होता है, तो पुश बटन आपको प्रेस करने के लिए वो warning light होती है। Turn indicator, low beam, high beam, fog lamp, rear fog lamp, rear spoiler, towing hitch, A W D lock reminder light, convertible roof, adaptive suspension damper, diesel particulate filter, recharge AdBlue, lane assistance, key not in vehicle, rain and light sensor. In warning light के बारे में पर्टिकुलर वीडियो यदि चाहते हो तो मेरा एक न्यू चैनल है the Mechaniker, the Mechaniker, link description में दे दूंगा, उसको जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और उस पर पर्टिकुलर वीडियो इस warning light से रिलेटेड आपको उस पर मिलती रहेंगी, ठीक है। और वीडियो कैसा लगा, अच्छा लाइक, बुरा डिसलाइक, कमेंट कर दीजिए कि क्या अच्छा है इसमें, ठीक है, कौन सी पॉइंट ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ओके, थैंक यू.